बिहार से हैं, राज, स्वागत है आपका हलो, डॉक्टर साब, मुझे थोड़ा क्या दिक्कत आता है कि जैसे मैं थोड़ा सोचते रहता हूँ और मैं खुछ नहीं रहता हूँ, हमेशा दिमाग में चलता है कि मुझे कुछ हो गया है और ये हमेशा बह्म हो गया, जबकि मुझे पता है कि मुझे कुछ भी नहीं हुआ आपकी उम्र क्या है? 40 एज़ ठीक है अधिके अपने आपको मस्रूफ कीजिए कहीं बिजी करिए किसी काम में लगाईए और धनिया आप जानते हैं, धनिया किचन में जो धनिया होता है, धनिया का दाना अपने घर में किसी से कहिए, इसको पाउडर बना दे, धनिया का खूब बारी पाउडर और ये पाउडर बना लें, सर्दो सो गिराम धनिया और एक आता है, सिर्का अलोवीरा का सिर्का वनेगर अलोवीरा ये तीन चम्मच रात को एक गिलास पानी में डालें और अधा चम्मच धनिया खाएं और ये अलोविरा का सिर्का युक जो पानी है ये पी कर सो जाया करें आपको फाइदा मम्किन है जी अंबाला से है राम चरण जी स्वागत है आपका हालो हां जी बोलो मैडम अपने बेटे के बाद में बात की राता है उसको जटके लगती है जी गहीं है तो पर को देखता है तो देखता ही रहता है मतलब 5-10 मिने कोई चीज को छुएगा तो छूता ही रहेगा। कितनी उमर बताएं? आपने 16 साल बताएं ना? हाँ जी, लग बग है, बाइस साल गया जी. फिकर ना करें, और एक चीज बता रहा हूं मैं, वो इस्तमाल कराएं, रोजाना रात किसमें. देखिए तीन चमच, तीन चमच आपको लेना है अलोविरा का सिर्का, यानि वनेगर, तीन चमच और एक ग्लास पानी में डालें और एक चुटकी वे जतना खाने का सोड़ा है, वो डाल दें. इसमें जाक से निकलने लगे तो पानी मिला दें, और रोज आना रात के समय जब सोने का समय हो जाए तो एक बार पिला दिया करें टाइम काफी लगेगा लेकिन बच्चे को फाइदा होना मुम्किन है मौ से हैं भुलाराम जी स्वागत है आपका हलो हाँ बताईए भुलाराम जी आपके प्रश्णी क्या है हाँ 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 हाँ तो आप ले सकते हैं गॉंसिया नाश्ते और खाने के बाद आधा अधा गिराम और रात को सोते समय जैटुन का शिर्का पानी में मिला कर एक बार ले या दो बार भी ले सकते हैं दिन में आपकी पत्नी ले सकती हैं आप उनको फाइदा मुम्किन है आप इसको शुरू करें लेकिन ये अपने घर में ये होना चाहिए वेस्टन ट्वायलेट इनकों भी कमर में या घुटनों में दाथ है तो उससे फिर गौंसिया को और हमें बहुत मदद मिल जाती है आपको फाइदा पहुंचाने मे जी अंबाला से हैं तेजपाल जी स्वागत है आपका आजी ऐसा है मेरी मिशिज को लिवर सरोसिस है उम्र क्या अंकी उमर उनकी त्रेसुट साल 63 यार ठीक है उच्छे देखिए मेरी बात गवर से सुनिए एक आती है दवा जिसको कहते हैं कुटकी के यू ती के यू ती कुट के आई कुटकी ये आईरुवेदिक यूनानी नाम है ये दवा जडिबुटी है बाहर से सफैजी और अंदर से हरी होती है सुकी वि मिलती है ये पहाडों की जडिबुटी है कुटकी लिख लीजे, यह हरीद लीजे, सो गरम, असली मिलें कहीं पर, और इसको पौडर बनाके रखिए और एक आता है जैतूल का सिर्का, या अलोविरा का सिर्का, इन दोनों में से कोई भी सिर्का मिलें असली तो ले ली जे, अजो आलोविरा और इस पानी के साथ पी लें यह दवा जब जब जबान पर रखेंगे तो फीकी से लगेगी थोड़ी देर बाद कड़वी लगने लगेगी तो घबराएं नहीं जितनी देर रखेंगे इतनी कड़वी होती जाती है यह आप रोज आना कम असकम एक बार ज्यादे ज्यादा द है आपका मड़म हाँ जी में डॉक्टर साब से बात करने ती जी ठीक है जी बताईए क्या सवाल है मैं आपकी बात सुन गांगा हूँ जी आदव नमस्ते नकुड़गामा से बोल रही हूं जी आदव दो सर्व मैंने ना वो मंगाया था काला गॉन मंगाया था मुझे एक म जोडों के दर्द के लिए ना कहीं लगवाने गई थी मैं तो वह इंजेक्शन मेरे पग गया था खुलो के उपर तो डोक्तर साहब उस समयने इलाज करवाया था सरकारी इस्केतार से तो उन्होंने मतलब चीरा नहीं लगाया था पर ना बार बार वह उससे कट मारते थे बिल मतलब जो फोड अंदर से ऐसा लगता है जैसा अंदर जखाम है मेरा बीबी सर तो उसके लिए पूछना था सर और दूसरा मैंने पूछना था मेरी जीजा जी है सप्तर पिछतर साल के हैं उनको दो पदम भी चलते हैं तो उनको सांस चड़ जाता है जी ठीक है हाँ देखिए जीजा जी का खूब ख्याल लखिए और आपको तो फाइदा शुरू हो गया बैस्तन ट्वालेट का भी प्रियोग करें यह जो कुर्सी वाला सोचा ले होता है और यह जो आपको वो है इंजेक्शन की जगा की वज़े से तो अलसी ले लीजे अलसी दो तीन सो गिराम लेकर भून कर रखे उसको पाउडर बना कर रखे हलका सा भूना है और एक चमच रोजाना खालिया करिए अलसी और गौंसिया खालिया करिए इसके साथ तो वो जगा भी आपकी ठीक हो मुम्किन है और अभी आपको एक महीना हुआ है फाइदा शुरू हो गया ये गौन खतम होते होते आपको मुकमल फाइदा मुम्किन है मुचरते आप बजन वगेरा ना उठाएं और वेस्टन ट्वालेट यूज करें जी जाजी का इससे भी ज्यादा ख्याल करें क्योंकि उनको मेरे अनुभव के अनुसार दिल की प्राब्लम में हार्ट ब्लॉक इज तो फौरी तो पर उनको जैतुन का असली सिर्का तीन तीन चमच सुबा शाम खाने के बाद देना शुरू कर दे ये तो कभी भी कोई भी बड़ी परशानी उनको हो सकती है जी सीकर राजिस्थ अजी मेरे तीन-चार साल से है पैरों की अंगुलियों के बीच से लेकर और गट्टे होते हैं इतनी दूर तक थालें से थालें से होते हैं को पुछ कुछ नहीं दुआई बहुत ली और को देशी दुआई भूब लेली लेकिन क्या प्रोप्लम है कोई लिवर में के समद द गुछ खान प्रोप्लम कर लेता हूं उससे होती है किसे होती है आपकी उम्र क्या है उमर 52 साल है ठीक है अँगी यह बहुत कम लोगों को होता है करोडों में किसी एक को मैंने भी अपने जीवन में एक ही मरीज जैसा देखा जिसको यह प्रवलम है तो उनको मैंने जो एक आता है नमक जैतून एक तरह का नमक जैसा Buddhist आप बिल्कुल दिखता है लेकिन नमकीन नहीं होता है इसकी पहचान है कि नमक जैसा दिखने वाला पदार नमकीन नहीं तो यह ले लिज्र आप सो सो दुजा घ्राम खरीद ले आप की ब्यामारी के लिए काफी होना चाहिए दस वारा रुपे रोज कब पंदर रुपे रोज का इलाज है एक या दो चुटकी सुबा पानी मिला के खाए चुटकी में जितना आ जाए एक या दो चुटकी शाम को पानी मिला के खाने के बाद पी लें खाने से पहले भी पी सकते हैं इस सौद आजी नमस्कार जी नमस्कार अलो जी अदाब लाप्षाब नमस्कार जी जैहिन बताईए भाई क्या सवाल है ये हमारी माडम का जी सूगर की नमारी है कितने साल उसे है क्यार साथ हो गए जी. उनकी उम्र क्या है? फोर्टी एट. मैं देखिए जेपाल जी मैं यही बात कहता हूं कि फोर्टी के बाद यह सब बीमारी आनिक्ते हैं. चाहे कोई भी हो, चाहे डॉक्टर हो, हकीम हो, वैद हो. अगर वो जैतून का सिर्का ले लिया करें. तो पिर य छाता है. तीच चार वीमारियों खतरा डल जाता है. शूगर का आर यह कालेस्टरॉल का हर ब्लोकिज का और फालिस का. खतरा हर चालिस साल کے آدمی کے کبھی بھی چاہے پچاس سال میں ہو پچالیس سال میں ہو لیکن یہ خطرے ہر آدمی پر آنے لگے کچھ ایسا کھان پین ہو گیا ہمارا کھان پان ایسا ہو گیا ماحول ایسا ہو گیا ایسے دوشت ہوا اور پانی ہو گئے اور سب چیزیں سبجی سے لے کر دودھ تک سب دوشت اور نقلی ملنے لگے تو اب ہر شخص کو چالیس سال کے بعد سابدان ہو جانا چاہیے جو دوہ کھلاتے ہیں وہ کھلاتے رہے اور زیتون کا سرکہ تین چمچ شام کو تین چمچ دوپیر میں کھانے کے بعد چھوٹے چاہے کے چمچ پانی ملا کر پلا دیا کریے ساری زندگی صحت کے ساتھ گزار سکتی ہے لیکن وہ دوہ بھی کھائیں جو ڈاکٹر نے دیوی ہے اس سے بہت فائدہ ہے ان کو ممکن لاجپت نگر سے ہے سنیتا جی سواگت ہے آپ کا ہاں جی میں سمیتا بول رہی ہوں ہاں جی میرے کو نا یورین کی پرابلم ہے یورین رک رک کے آتا ہے بڑا ٹائم لگتا ہے یورین جی نا آپ کے عمر کیا ہے میری عمر ہے سفٹی ٹھیک ہے جی کتنی عمر ہے ساٹھ یہ پریشانی بھی زیادہ تر لوگوں کو ہونے لگی اور اس کا بھی ایک نوارن ہے بہت اچھا جو بھی میں رو میٹریل بتاؤں وہ اصلی مل جانا چاہیے آپ کو نمک زیتون آتا ہے نمک زیتون یہ بالکل ایسا ہی لگتا ہے جیسے آپ کے کچھن کے ڈبے میں نمک بھارا بھارا رہتا ہے ویسا ہی سفید ہے لیکن نمکین نہیں ہوتا یہ لے لیجے تھوڑا سا سو دو سو گرام خرید لیں ہم بارہ چودہ پندہ روپے روز کا علاج ہے ایک چھٹکی یا دو چھٹکی پانی میں ملا کر روز آنا ایک بار یا دو بار بس کبھی بھی لے لیا کریں کھانے سے پہلے کھانے کے بعد یہ لینا شروع کریں آپ کی سمسیہ کا نیدان ممکن ہے تو آپ کی سمسیہ کا نیدان ہو جائے گا سنیتا جی پریشان نہیں ہونا ہے جلد سے جلد آپ نسکے اپنا لیجے گا درش کو ایسے ہی آپ لوگ بھی اپنا سوال کر سکتے ہیں اگر آپ کو کوئی روگ ہو گیا ہے نسکے آپ اچھے اچھے بہترین جان سکتے ہیں اور یہ کوئی معمولی نسکے نہیں ہوتے ہیں بہت قیمتی ہوتے ہیں جو آپ سیدھا جانتے ہیں حکیم صاحب سے تو اگر آپ لوگ حکیم صاحب سے बात کرنا چاہتے ہیں وہ بھی live तो इन नमबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पर लगतार फ्लैश के जा रहे हैं अगर कोई भी raw material मंगवाना चाहते हैं हकीम صاحب की company से आप लोग मंगवा सकते हैं अतिया हब्स एक branded company 500 से भी जादा franchises की देश भर में हैं जिसके founder promoter researcher है हकीम सुलिमान खान साहब जो लाइव आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं हकीम साहब एक program में हमारे साथ कॉलर जुड़े थे जिनकी के बच्चे की उम्र काफी कम थी लेकिन उनके लिवर में पानी भर गया था कारण क्या हो सकते हैं इतने छोटे बच्चे के लिवर में पानी भरना कि जब सबसे ये तेज असर दवाईयां हम लेने लगे और लिए सबसे अच्छी दवा जो फॉरी तोर पर फाइदे की होती है वो अलोपैथी मानी गई है जो पिछले सौ साल से हम ये खा रहे हैं जब हम अपनी मा के कोक में होते तब भी खाते हैं तब हम पैदा होते हैं जब भी स अच्छी हैं लेकिन जब हम किसी बीमारी में पड़ जाते हैं जैसे हमें मलेरिया, टाइफाइड, डैंगी, ऐसे बुखार आने लगे तो इसकी दवाईयां बहुत अच्छा काम करती हैं लेकिन उसके बाद हमें जरूर या उसके साथ हमें जरूर यूनानी लेना चाहिए क क्योंकि वो इतनी गरम और तेज दवाईयां हैं कि हमारे लीवर या किट्नी को शती पहुंचा कर ही जाती हैं तो मेरा उन सबसे निवेदन है जो लोग ऐसी दवाईयां खाते हैं और लीवर में पाबलम ना आये, अक्सर पी लिया हो जाता है, इन इलाज के बाद अक्सर प जिन लोह को दवा खानी ही कानी है तो जैटून का नमक आता या, जैटून का नमक, वो रोजाना, एक चुटकी या दो चुटकी पानी में लाकर ले लिया करें, तो उन दवाउ के असर को नुखसाना आतों को खटम कर देता है और किट्नी से जल्दीसे शाफ कर लेता, किट माजते हैं जब गंदे हो जाते हैं, तो हमें जिसे जहावे की जरूरत पढ़ती है, बर्तन माजने के लिए तो साफ नहीं होते है तो यह जहावा है, किड्नी का, लीवर का, मेंपार्स और बाडी जो जो जरूरी हमारे पार्ट हैं बाडी के उन गर तो जरूर झाल झाल